नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपके साथ कंशिन भार दुआ जोर आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जीवन कोश शायद ही कोई ऐसा हो जिसे काजू या इससे बनी चीजे पसंद ना हो काजू एक ऐसा ड्राइफ रूट है जिसे हर कोई खाना पसंद करता है काजू को डाइबिटीज रोग्यों के लिए बहुत ही फायदे मन माना जाता है आपको बता दें कि काजू को सिर्फ स्वाध और सेहत के लिए ही नहीं बल्कि सुन्दर्ता के लिए भी काफी फायदे मना गया है काजू में पाई जाने वाले पोशक तत्व स्किन और बालों के लिए भी काफी फायदे मन होते हैं तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में फिर हम बात करते हैं काजू खाने के फायदों के बारे में डाइबटीज मरीजों के लिए काजू का सेवन करना काफी फायदेमंद हो सकता है काजू में कई ऐसे पोशक तत्व पाई जाते हैं जो रक्त में मौझूद ग्लूकोस को स्टेबलाइस करने में मदद करते हैं काजू में फाइबर की मात्रा मौझूद होने से ये हमारे पाचन को सुधाने का काम कर सकता है काजू खाने से गैस और कब्स की समस्या से भी रहत मिल सकती है काजू को तवचा यानि स्किन के लिए भी काफी फायदेमंद माना गया है काजू में वाइटमिन E और एंटि ऑक्सिडन के गुण पाय जाते हैं जो तवचा को कई स्वास्ते समस्याओं से बचाने में मदद कर सकते हैं काजू में मिगनीशियम और केल्शियम की अच्छी खासी मात्रा होती है जो हड्यों को कम जोर होने से बचाने में मदद कर सकती है काजू को डाइट में शामिल कर हड्यों को मजबूत बनाया जा सकता है काजू में मिगनीशियम और फाइबर की अच्छी खासी मात्रा होती है जो fat और carbohydrate के metabolism को बढ़ाती है इसके सेवन से वजन को कम किया जा सकता है काजू में कई ऐसे पोशक तत्व पाई जाती हैं जो गर्ब अवस्ता में फाइदे मंथ माने गए हैं काजू में मौजूद magnesium बच्चे और माह की सेहत के लिए काफी अच्छा हो सकता है काजू में magnesium, zinc, iron और phosphorus जैसे पोशक तत्व पाई गए हैं जो बालों को कमजोर होने से बचाने के साथ-साथ उन्हें मुलायम, चमकदार और घने बनाने में मदद कर सकते हैं काजू में पाई जाने वाले तत्व शरीर को मजबूत बनाने का काम करते हैं इसमें मौजूद magnesium, हड्डियों के लिए बहुत अच्छे होते हैं काजू के सेवन से शरीर में ताकत बनी रहती हैं इतना ही नहीं ये instant energy भी आपको देते हैं दोस्तो ये तो आपने जान लिया कि काजू खाने के क्या-क्या फाइदे होते हैं अब आप ये भी जान लिजी जियादा मात्रा में काजू खाने के आखिर क्या-क्या नुकसान भी होते हैं एक्सपर्ट्स मानते हैं कि किसी भी चीज का अधिक मात्रा में सेवन शरीर को नुकसान ही पहुचाता है काजू के साथ भी ऐसा ही है ये जैसे शाररिक लाग प्रदान करता है वैसे ही अधिक मात्रा में इसके सेवन से नुकसान भी होता है ज्यादा मात्रा में काजू खाने से हाई ब्लेड प्रेशर की समस्या हो सकती है आजकल मोटा पाव और वजन का बरना एक गंभीर समस्या बन गई है अगर आप अपने वजन को नियंतरण में रखना चाहते हैं तो ध्यान रखे कि काजू का सेवन ज्यादा मात्रा में बिलकुल ना करें विशेशक के कहते हैं कि इसमें कैलोरी की मात्रा बहुत जादा होती है ऐसे में इसका सेवन ज्यादा नहीं करना चाहिए सिरदर्द और माईग्रेन से पीडित लोगों को अधिक मात्रा में काजू का सेवन नहीं करना चाहिए विशेशक के कहते हैं कि इसमें मौझूद अमीनो एसेड सिरदर्द और माईग्रेन के दर्द को बढ़ा सकते हैं इसके अलावा काजू के अधिक सेवन से पेट खराब, दस्त, उल्टी जैसे समस्याए भी हो सकती है दोस्तों अब हम बताते हैं आपको की काजू को आप अपनी डाइट में कैसे शामिल कर सकते हैं जिससे आपको इसका डिरेक्ट फाइदा मिले काजू को आप रॉफ ओम में भी खा सकते हैं यानि रोज के चार या पांच काजू आप दूद के साथ खा सकते हैं या फिर ऐसे ही पॉकेट में रख लीजिए और स्नैक की तरह खा सकते हैं काजू को आप पालक के साथ भी खा सकते हैं जिसे पालक पनीर की सबजी बनती है उसमें आप थोड़े बहुत काजु डाल दीजे उसको भी आप चटपटे रूप में खा सकते हैं साथी काजु को आप हलका सा नमक मिर्ची डाल के भी स्नैक के रूप में खा सकते हैं काजू को आप मखाने के साथ मिला कर सबजी कितना भी खा सकते हैं साथ ही काजू को किसी भी सबजी में डाल कर इसे गार्णिश भी कर सकते हैं और खाने के तौर पर भी इस्तमाल कर सकते हैं तो दोस्तों आज आपने चाना काजू के फाइदे, नुकसान और इसे कैसे करें डाइट में शामिल उमीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा इसको लाइक और शेर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिलकुल ना भूलें